कि दोस्तों यह mobile है कि इसका charging प्राबलम है वगन इसको हम ठीक करेंगे हालो दोस्तों आप लोग कैसे है उमीद करते हैं ठीक होगे तो आए अमपर माय रिप्यर चैनल में आप सभी का स्वाववत है तो आए देखते हैं इसमें किया प्राबलम है दोस्तों तो आप लोग देख पा रहे होंगे इस पर हम चार्जर पीन लगाते हैं और देखिंगे इस पर क्रेंट आ रहाए कि नहीं तो दोस्तों मीटर देख पा रहे होंगे और इसमें हम नापेंगे क्रेंट नहीं आ रहा है और दोस्तों इस पर आ रहा है यहां तक क्रेंट आ रहा है लेकिन इससे आगे क्रेंट नहीं जा रहा है यहां तक आ रहा है दोस्तों तो दोस्तों इसको हम ठेक करेंगे तो आए देखें वीडियों बने रहे है लाश्ट तक कि दोस्तों यह जीनर है कि इस पर हम जीनर लगाने वाले हैं कि तो इस पर देख लेते हैं कि इतना साइज में लगाएगा और इसको हम कट कर दे रहे हैं कि अबर कट करने के बाद हम इस पर बैठाएंगे तो दोस्तों इसको इतना पर्स कट करते हैं और इसको भी कट कर देते हैं ताके हमारा इस पर आ जाए तो दोस्तों इस तरह से हम इसको इस पर लगा देंगे जीनर को तो दोस्तों इस तरह से इसको सोल्ड कर देंगे हम ते दोस्तों इस सोल्डर गरम हो चुका है इसको इस तरह से हम सोल्ड करेंगे तो दोस्तों इस सोल्ड हो चुका है और इसका जो दूसरी भाग को सोल्ड करेंगे इस तरह से इस तरह से तो दोस्तों इस तरह सोल्डर हो चुका है और इसको हम नापे जो दूसरी भाग करेंगे और इस पर चार्जर पीन लगाएंगे जो कन्यक्टर पीन है उससे इस पर लगा देंगे और इस पर देखेंगे कई बोल्टा रहा है तो दोस्तों मीटर देख पा रहा हूंगे कर दोस्तों इस तरह से पांच बोल्टा रहा है और बैट्टी चार्ज होगा और इस पीन में देख पा रहा हूंगे पांच बोल्टा रहा है तो दोस्तों यह कम्पिलिट हो चुका है फाइनली और इसके बैट्टी हम लगा के देखेंगे अब इस तरह से और यह चार्ज हो रहा है कि नहीं है कि दोस्तों डिस्प्ले माच कर रहा है कि नहीं क्यांकि बैट्टी पूरा लो हो चुका है पूरा सेस हो चुका है तो दीखनी रहा है तो दोस्तों दूसरा बैट्टी हम इस पर लगाएंगे यह बैट्टी दूसरा है यह चार्ज है दोस्तों क्योंकि चार्ज वाला बैट्टी से लाएंगे देखेंगे तो दोस्तों देख पा रहा होंगे पूरा खुल चार्ज होने के लिए त्यारी तो दोस्तों सुचाब खुल रहा है तो दोस्तों इसमें देखना है कि चार्ज हो रहा है कि नहीं लेकिन डायरेक्ट पूरा सुचाब खुल रहा है अच्छाब हो रहा है दोस्तों देख पा रहे होंगे अगर इस तरह से हम इसको इसका जो कफर है हम लगा देंगे कफर लगाने बाद दोस्तों इस पे स्क्रू टाइट कर देंगे तो दोस्तों यह तभर लग चुका है और यह बैटरी इसका नहीं है इसमें दुसरा बैटरी लगा है और इसका जो स्क्रू है उससे हम टाइट कर देंगे तो दोस्तों यह टाइट हो चुका है और इस पे बैटरी हम लगा देंगे इसका जो सिम था दोस्तों है कम्प्लिट हो चुका है और इस पे हम चार्जर पी लाग देखेंगे और आप लोग के देखाए हम कि जो बैटरी करण है इसलिए इस पे उठाने रहा है झाल झाल